इस गमले में लगे हुए हमारे इस मोगरा के पौधे की आप लोग ग्रोथ देख सकते हैं। ग्रोथ कितनी बेहतरीन चल रही है। हमारा ये मोगरा का पौधा बिल्कुल हरा भरा है, ग्रीन और हेल्थी है। काफ़ी सारी ब्रांचेस भी हैं, काफ़ी घना भी पौधा है। लेकिन हमारे इस मोगरा के पौधे के साथ दिक्कत यह है कि हमारे इस मोगरा के पौधे पर आप लोगों को कहीं भी एक भी फूल या कली नज़र नहीं आ रही होगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों की भी यही शिकायत है कि आपके मोगरा के पौधे पर फूल नहीं आती, कलियां नहीं आती, या फिर आपके मोगरा के पौधे की ग्रोथ ही नहीं होती, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस सफ़ेद कलर की दो रुपये की चीज़ के बारे में। इस सफ़ेद कलर की दो रुपये की चीज़ के इस्तेमाल करने के कुछ ही दिनों के बाद आपका मोगरा का पौधा इस तरीके से फूलों से भर जाएगा, यानी कि आपके मोगरा के पौधे पर फूलों की बरसात स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके मोगरा के पौधे पर भी हमारे इस मोगरा के पौधे की तरह ढेर सारे फूल आएँ, तो इसके लिए आपको ये वीडियो तो कंप्लीट देखनी ही होगी। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग वीडियो देखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो हमारे चैनल को हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जो घंटी होती है उसको भी दबा दें, जिससे कि हर आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और आप सारी की सारी वीडियो अच्छे तरीके से देख पाएँ। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दें। गमले में लगे हुए मोगरा के पौधे से हजारों फूल प्राप्त करने के लिए, यानी कि मोगरा के पौधे पर फूलों की बरसात हो जाए, इसके लिए आपको स्टार्टिंग से पूरी बात समझनी होगी, तभी आप लोग अच्छे तरीके से अपने मोगरा के पौधे से हजारों फूल प्राप्त कर सकते हैं। तो मोगरा का पौधा अगर जिस तरीके से फूल देना बंद कर दे, जिस तरीके से आप लोग इस वीडियो में पौधा देख रहे हैं, तो आपको मोगरा के पौधे की रिपोर्टिंग करना चाहिए। लेकिन रिपोर्टिंग करने का भी सही समय होता है, ऐसा नहीं होता है कि आप साल में कभी भी रिपोर्टिंग कर दें और उसके बाद आएँ कमेंट करें कि आपने रिपोर्टिंग बताई थी, हमारा मोगरा का पौधा सूख गया, या फिर आपके मोगरा के पौधे की ग्रोथ रुक गई, या फिर फूल नहीं आए। मोगरा के पौधे की रिपोर्टिंग करने का और हार्ड प्रूनिंग करने का साल में दो बार समय आता है। एक होता है फरवरी स्टार्ट से लेकर के अप्रैल, इसके अलावा रेनी सीजन। साल में आप दो बार इन मौसम में रिपोर्टिंग कर सकते हैं और अपने मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। तो हम इस मोगरा के पौधे को रिपोर्ट कर रहे हैं, इस गमले से निकालने के बाद दूसरे बड़े दूसरे गमले में लगाएंगे। तो इस गमले से हमने इस मोगरा के पौधे को बहुत ही आसानी से बाहर निकाल लिया है। अब लगभग हम सत्तर परसेंट के करीब इस पौधे की मिट्टी को हटा देंगे, क्योंकि जितनी भी जान मिट्टी के अंदर थी वो सारी की सारी हमारे मोगरा के पौधे ने खींच ली। जो भी हम Fertilizer इस्तेमाल कर रहे थे वो ऊपर ऊपर तक ही रह पाता था और नीचे जड़ों तक नहीं पहुंच पाता था। तो इस तरीके से हम लगभग सत्तर परसेंट अपने मोगरा के पौधे की मिट्टी को हटा चुके हैं। अब हम सत्तर परसेंट मिट्टी तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने बीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट, दस परसेंट बॉन मिल, बाकी की हमारे गार्डन की मिट्टी तीनों को मिक्स करने के बाद इस तरीके से तैयार कर लिया है। अब चाहें तो आप बड़ा गमला ले सकते हैं, जितना बड़े गमले में से आपने निकाला था, या फिर आप इस तरीके से छोटा गमला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें बॉटम साइड में हॉल हो और उस हॉल को आप किसी भी कंकड़ पत्थर से इस तरीके से कवर कर लीजिए। कवर करने के बाद आधी मिट्टी से आप अपने गमले को भर लीजिए, जितना भी आपका रूट बॉल है उतनी मिट्टी से आप उसको कवर कर लीजिए। उसके बाद में जो भी बाकी मिट्टी बची है उस मिट्टी से आप फिर से अपने पौधे को कवर कर लीजिए, गमले को मिट्टी से भर लीजिए। इसके अलावा इस बात का ये ध्यान रखें कि आपको जब भी ये काम करना है तो या तो आपको, जैसे कि मैं बता चुका हूँ, फरवरी या रेनी सीजन होना चाहिए। अगर आप लोग सर्दी के मौसम में या तेज़ गर्मी के मौसम में ये काम करेंगे तो आपका मोगरा का पौधा फूल देने की बात तो दूर है, आपका मोगरा का पौधा पूरे तरीके से सूख सकता है। पौधा हमने ट्रांसप्लांट कर दिया है। अब बारी आती है मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग करने की। तो हम इस तरीके से मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग कर रहे हैं। मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग करते समय आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। ऐसा ना सोचना है कि यार मोगरा के पौधे की हम हार्ड प्रूनिंग कर देंगे, सारी की सारी ब्रांचेस को कट कर देंगे तो हमारे मोगरा के पौधे पर फूल कैसे आएंगे। फूल भी आएंगे, पूरी अपडेट भी इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरीके से फूल आते हैं। हार्ड प्रूनिंग करने के बाद पौधे को दूसरी मिट्टी में लगाने के बाद अब हम अच्छे तरीके से पानी दे रहे हैं। पानी देने के बाद में मोगरा के पौधे को वैसे तो सन लविंग प्लांट होता है, डायरेक्ट धूप चाहिए होती है, लेकिन अभी आपको सात से आठ दिन तक इस मोगरा के पौधे को ऐसी जगह पर रखना है जहां पर थोड़ी बहुत सुबह शाम की धूप आती हो, या फिर आप लोग इसको ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं। टोटल बात यह कि डायरेक्ट धूप से इसको बचाना है। मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग करने के बाद और रिपोर्टिंग करने के बाद आपका मोगरा के पौधे की ग्रोथ सात से आठ दिन के बाद हमारे इस दूसरे मोगरा के पौधे की तरह इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगी। जब आपके मोगरा के पौधे पर हल्की हल्की इस तरीके से ग्रोथ नज़र आए तब भी आपको मोगरा के पौधे को डायरेक्ट धूप में नहीं रखना है। डायरेक्ट धूप में रखने से आपके मोगरा के पौधे की जो नई ग्रोथ है ये भी रुक जाएगी और आपका मोगरा का पौधा पूरा का पूरा सूख सकता है। इसलिए ख़ास तौर से ध्यान रखें, जब तक कि एक या दो इंच की ग्रोथ ना हो जाए तब तक आपको धूप में नहीं रखना है। कुछ दिनों के बाद आपके मोगरा के पौधे पर इस तरीके से दो से तीन चार इंच तक की जो ग्रोथ है वो नज़र आने लगेगी। उसके बाद आप मोगरा के पौधे को चाहें तो डायरेक्ट धूप में रख सकते हैं, लेकिन धूप में रखने के साथ साथ अब हमें मोगरा के पौधे से हज़ारों फूल लेने हैं, तो इसके लिए हमें अभी से ही कुछ काम करने होंगे जिससे कि आने वाले समय में हमारे मोगरा के पौधे पर हज़ारों फूल लग सकें। तो यहाँ पर आप लोग जो देख रहे हैं हमारे इस मोगरा के पौधे पर जो नई नई ग्रोथ है, इस नई नई ग्रोथ को हम टॉप के एरिया से पिंच करेंगे। जब हम इसको पिंच करेंगे तो पिंच करने से क्या होगा कि हमारे मोगरा के पौधे पर नई ब्रांचेस निकलेंगी। जो ये ब्रांचेस हैं इनके साथ साथ और डबल ब्रांचेस निकलेंगी। तो इस तरीके से हमारा जो मोगरा का पौधा है ये और घना हो जाएगा। यानी कि मोगरा के पौधे पर अभी हम बंजी कटिंग कर रहे हैं। One G, two G, three G और फोर जी कटिंग तक आप मोगरा के पौधे पर या फिर फाइव जी कटिंग तक कर सकते हैं। इससे आपका मोगरा का पौधा काफ़ी घना हो जाएगा। एक ही मोगरा के पौधे पर आप लोग हज़ारों फूल प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो भी सारी की सारी नई ब्रांचेस आई हैं, हमने उनको टॉप के एरिया से पिंच कर दिया है। जब आपका मोगरा का पौधा आप लोग रिपोर्टिंग करें या फिर हार्ड प्रून करें, उस समय आपको खासतौर से इस बात का ये ध्यान रखना है कि आपके मोगरा के पौधे में पानी की कमी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। मोगरा के पौधे की मिट्टी में हल्की नमी हमेशा रहे, जिस तरीके से हमारे इस मोगरा के पौधे में है। अगर इस समय मोगरा के पौधे में नमी कम हो जाएगी और मिट्टी ड्राई हो जाएगी तो आपका मोगरा का पौधा सूख सकता है। अब आप लोग देख सकते हैं बंजी कटिंग करने के बाद हमारे इस मोगरा के पौधे पर और भी काफ़ी सारी ब्रांचेस निकल आई हैं। अब हमारा ये मोगरा का जो पौधा है काफ़ी घना घना सा नज़र आ रहा है। अब सही समय है इस मोगरा के पौधे पर टू जी कटिंग करने का। टू जी कटिंग करने से हमारे इस मोगरा के पौधे पर काफ़ी सारी और ब्रांचेस आएंगी। इसी तरीके से जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, टू जी कटिंग के बाद थ्री जी, फोर जी और फाइव जी तक कटिंग आप लोग अपने मोगरा के पौधे पर करें। वैसे हम चाहें तो अभी भी अपने इस मोगरा के पौधे से फूल प्राप्त कर सकते हैं। जो इस वीडियो में हम आपको Fertilizer बताएंगे उसके इस्तेमाल करने के बाद हमारे इस मोगरा के पौधे पर अच्छी फ्लावरिंग हो सकती है। लेकिन अभी हमें थोड़ा और वेट करना है जिससे कि हमारा ये मोगरा का पौधा घना हो जाए और एक ही मोगरा के पौधे पर काफ़ी सारे फूल आ जाएं। चलिए अब हम इस मोगरा के पौधे पर टू जी कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से जैसे हमने आपको दिखाया बंजी कटिंग की थी, वैसे ही हम इसको टू जी कटिंग कर रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं जगह जगह कलियां भी बनना स्टार्ट हो चुकी हैं। तो आपको ये ख्याल नहीं रखना है कि यार कली बनना स्टार्ट हो चुकी हैं, फूल आना स्टार्ट हो चुके हैं तो हम इनको ना तोड़ें, लेकिन आपको तोड़ना ही पड़ेगा अगर आपको ज़्यादा फूल चाहिए तो। अगर आप लोग स्टार्टिंग में इस तरीके से छोड़ देंगे कि यार फूल आना स्टार्ट हो चुके हैं और अभी हमें इनको नहीं तोड़ना है, तो आने वाले समय में आपका पौधा ना तो घना होगा और ना ही ज़्यादा फूल देगा। अब हमने इस मोगरा के पौधे पर टू जी कटिंग आप लोगों के सामने कर दी है। अब चलिए आने वाले समय में देखते हैं कि हमारा ये मोगरा का जो पौधा है किस तरीके से ग्रोथ करता है और कब हम इसमें Fertilizer इस्तेमाल करेंगे। तो कुछ दिनों के बाद आपका जो मोगरा का पौधा है वो धीरे-धीरे बढ़ता रहेगा और जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं हमारे इस मोगरा के पौधे की तरह काफ़ी घना हो जाएगा। ये वही मोगरा है जो आपने अभी देखा है और अब हमारा ये मोगरा का पौधा काफ़ी घनी, काफ़ी घना हो चुका है। अब सही समय है इस मोगरा के पौधे पर टू थ्री जी कटिंग करने का। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टू जी कटिंग की थी। टू जी कटिंग करने के बाद फिर से ब्रांचेस आ चुकी हैं और फिर से जब ब्रांचेस आ चुकी हैं तो इन पर हम अब थ्री जी कटिंग कर देंगे। टॉप के एरिसन को हल्का हल्का पिंच कर देंगे और पिंच करने के बाद ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए अब हमें इसके अंदर Fertilizer को ऐड करना होगा। वो कौन सा Fertilizer है सफ़ेद कलर का, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वो ये सफ़ेद कलर का Fertilizer है।
जिसको चौक बोलते हैं, जो ब्लैक बोर्ड पे स्कूल में लिखने वगैरह के काम में आता है। इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम होता है और कैल्शियम आपके मोगरा के पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो यहाँ पर ये जो है चौक लगभग दो रुपये के ही होंगे और दो रुपये के इन चौक को आप लोग अच्छी तरीके से पीस लीजिए। पाउडर भी बना सकते हैं या हल्का हल्का क्रश भी कर सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में भी इसको तोड़ सकते हैं। इस तरीके से तोड़ने के बाद आप लोग अपने मोगरा के पौधे में फ्लोरिंग स्टार्ट होने से पहले पहले इसको एक महीने में दो बार इस्तेमाल करें। आप लोग यकीन मानिए, इसके इस्तेमाल करने से आपके मोगरा के पौधे पर बहुत ही तेज़ी से फ्लोवरिंग होगी। चलिए हमने क्रश कर लिया है, अब इस पौधे में इस्तेमाल कर लेते हैं। इस Fertilizer को इस्तेमाल करने से पहले आपको यहाँ पर एक बात का ये ध्यान रखना है, आपके पौधे की मिट्टी में जो भी अनवांटेड पौधे, घास वगैरह या फिर इन्फेक्टेड पत्तियाँ या फिर सूखी पत्तियाँ हैं, उन सभी को निकालते रहें और पौधे की मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर कर दें। यहाँ पर हमने ये Fertilizer ऐड करने के बाद अच्छे तरीके से हाथों से मिट्टी के अंदर मिक्स कर दिया है, मिट्टी के अंदर मिला दिया है। गुड़ाई करने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ी है क्योंकि हमने तीन चार दिन पहले ही इस पौधे की गुड़ाई की थी और गुड़ाई करने के बाद मिट्टी काफ़ी सॉफ्ट थी। अब Fertilizer ऐड कर दिया है और उसके बाद में हम पानी ऐड कर देंगे जिससे कि इस Fertilizer का असर हमारे पौधे की जड़ों में जल्दी पहुँचे। कुछ ही दिनों के बाद आपका मोगरा का पौधा इस तरीके से काफ़ी घना भी हो जाएगा और आपके मोगरा के पौधे पर इस तरीके से काफ़ी सारी कलियाँ बनना स्टार्ट हो जाएंगी। जब आपके मोगरा के पौधे पर इस तरीके से कलियाँ बनना स्टार्ट हो जाएं तो यहाँ पर आपको मैं एक और टिप्स बताता हूँ, एक नई टिप्स बताता हूँ कि आपको मोगरा के पौधे में पानी कम कर देना चाहिए। इस समय आपको मोगरा के पौधे में जब पानी कम कर देते हैं तो आपके मोगरा का पौधा बहुत ही तेज़ी से कलियाँ, बहुत ही तेज़ी से फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर देता है। एक नई ट्रिक है, एक नया उपाय है। इस तरीके से आप लोग अपने मोगरा के पौधे से ढेर सारे फूल प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन जब आपका मोगरा का पौधा इस तरीके से घना हो जाए और आप मोगरा के पौधे में कम पानी देते रहेंगे देते रहेंगे तो क्या होगा कि आपका मोगरा के पौधे पर कलियां कम बनेंगी, बल्कि आपके मोगरा के पौधे की जो ये ब्रांचेस हैं ये काफ़ी लंबी लंबी हो जाएंगी। इस तरीके से एक दो फूल आएंगे और आपके मोगरा के पौधे पर बहुत ही कम फूल आएंगे। तो आपको मोगरा के पौधे में जब इस तरीके से कलियां बनना स्टार्ट हो जाएं या फिर आप लोग देख लें कि हमारा मोगरा का पौधा काफ़ी घना हो चुका है, उस समय आपको मोगरा के पौधे में पानी की लिमिट कम कर देना चाहिए। यानी कि आपके मोगरा के पौधे की जब तक मिट्टी का जो ऊपर का सरफेस एरिया है वो ड्राई ना हो जाए तब तक आपको पानी नहीं देना है और पानी भी बहुत ही कम देना है, तभी आप लोग अच्छे तरीके से अपने मोगरा के पौधे से फ्लावरिंग पा सकते हैं। तो दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हमने आपको पूरी कंप्लीट जानकारी दी है किस तरीके से आप लोग मोगरा के पौधे को रिपोर्ट करें, किस तरीके से मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग करें या फिर मोगरा के पौधे में कौन सा और कब कौन सा Fertilizer इस्तेमाल करें। तो आज की हमारी इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को कैसे लगी इसके बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, पसंद नहीं आती है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस तरीके की पूरी अपडेट के साथ वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, काफ़ी समय लगता है और आप लोग बिना लाइक किए, बिना शेयर किए या फिर चैनल को बिना सब्सक्राइब किए ही चले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। बहुत सारे लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें, इससे हमें हौसला अफजाई मिलती है नए नए वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं इस तरीके की पूरी अपडेट के साथ नई नई वीडियो के साथ।